कामयाब होने के लिए अच्छे मित्रों की आवश्यकता होती है और ज्यादा कामयाब होने के लिए अच्छे शत्रुओं की आवश्यकता होती है। सज्जन को सम्मान देकर, लोभी को धन देकर, विद्वान को तर्क देकर और दुष्ट को दंड देकर पक्ष में किया जा सकता है। जो इंसान शक्ति न होते हुए भी हार नहीं मानता है, उसको दुनिया की कोई ताकत परास्त नहीं कर सकती है। अगर सांप जहरीला ना भी हो तो उसे खुद को जहरीला दिखाना चाहिए। अधिक सीधा साधा होना भी अच्छा नहीं है। जाकर देखो वन में, जहां सीधे पेड़ काट दिए जाते हैं और टेढ़े खड़े रहते हैं। सांप, राजा, शेर, सुअर, दूसरों का कुत्ता और मूर्ख, ये अगर सो रहे हों तो इन्हें मत जगाओ। किसी मनुष्य की वर्तमान स्थिति को देखकर उसके भविष्य का उपहास मत उड़ाओ, क्योंकि काल में इतनी शक्ति है कि वो एक मामूली से कोयले के टुकड़े को हीरे में बदल सकता है। कोई भी समस्या मानवीय क्षमताओं से बड़ी नहीं है। आपका खुश रहना ही आपके दुश्मनों के लिए सबसे बड़ी सजा है। किसी मूर्ख व्यक्ति से तारीफ सुनने से बेहतर है किसी बुद्धिमान से डांट सुनना। व्यक्ति अकेले पैदा होता है और अकेले मर जाता है, और वो अपने अच्छे और बुरे कर्मों का फल खुद ही भुगतता है, और वह अकेले ही नर्क या स्वर्ग जाता है। हर मित्रता के पीछे कोई ना कोई स्वार्थ होता है। ऐसी कोई मित्रता नहीं जिसमें स्वार्थ ना हो। यह कड़वा सच है। जैसे ही भय आपके करीब आए, उस पर आक्रमण करके उसे नष्ट कर दीजिए। किसी मूर्ख व्यक्ति के लिए किताबें उतनी ही उपयोगी है जितना कि एक अंधे व्यक्ति के लिए आईना। सबसे बड़ा गुरु मंत्र है, कभी भी अपने राज दूसरों को मत बताएं, ये आपको बर्बाद कर देगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।